राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में मैं दिखाऊंगी कि मैं बहुत सरल तरीके से अपने laddu Gopal Ji ki seva कैसे करती हूँ। तो पूरे दिन का रूटीन आज मैं शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए अभी सुबह सुबह का समय है और हमारे laddu Gopal जी अभी सो रहे हैं। तो अभी हम laddu Gopal जी को जगा देंगे। तो बहुत ही प्रेम से मैं अपने laddu Gopal जी को जगा देती हूँ। देखिए कभी तो मैं घंटी बजा के laddu Gopal जी को जगाती हूँ, कभी ताली बजाती हूँ या कोई कभी कभी भजन भी गुनगुना देती हूँ। तो ऐसे राधे राधे बोल के हम laddu Gopal जी को जगा देंगे। और एकदम से नहीं जगाते हैं, जैसे छोटे बच्चे को जगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हम laddu Gopal जी को जगाते हैं। देखिए laddu Gopal जी को सुबह उठाने का कोई टाइम फिक्स नहीं है, जिस हिसाब से हम लोग उठते हैं ना उसी हिसाब से laddu Gopal जी को उठाते हैं। जैसे संडे को थोड़ा सा लेट हो जाता है, बाकी दिन जब स्कूल ऑफिस खुले होते हैं उस टाइम पर थोड़ा जल्दी हम लोग उठते हैं, तो laddu Gopal जी को भी जल्दी उठाते हैं। ऐसा कोई टाइम फिक्स नहीं है, लेकिन कोशिश करते हैं सुबह जल्दी उठा दें। उसके बाद देखिए जल पिला देंगे। और बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या आप ये रात को रखा हुआ जल ही laddu Gopal जी को सुबह पिलाते हो या फिर ताजा जल पिलाते हो। तो देखिए जी सुबह सुबह तो मैं यही वाला जल पिलाती हूँ, क्योंकि चांदी के बर्तन में रखा हुआ जल बहुत ज्यादा अच्छा होता है, तो इसलिए चांदी की लुटिया laddu Gopal जी की, इसी का जल मैं सुबह सुबह laddu Gopal जी को पिला देती हूँ। उसके बाद फिर मैं laddu Gopal जी को दूध पिला दूंगी। जैसे सुबह बच्चों को दूध पिलाते हैं ना, ठीक उसी तरह से हम laddu Gopal जी को भी दूध पिला देते हैं। और देखिए जब भी आप laddu Gopal जी को कोई भी भोग समर्पित करें तो उसमें तुलसी दल जरूर डाला जाता है, ये तो आपको पता ही है। अब laddu Gopal जी जब तक दूध पियेंगे तब तक मैं उनके नहाने की व्यवस्था कर दूंगी। तो यहाँ पर मैं ये कांसे की थाली यूज करती हूँ laddu Gopal जी को नहलाने के लिए। इसमें सबसे पहले मैं चंदन से स्वास्तिक बना लूंगी, आप चाहे तो फूल वगैरह भी आप डाल सकते हैं। और फिर मैं laddu Gopal जी को स्नान करा दूंगी। तो अभी हल्की ठंड है तो गुनगुने पानी से मैं laddu Gopal जी को स्नान कराती हूँ। और गर्मियों में तो ठंडे पानी से स्नान करा देते हैं, लेकिन अभी ठंडे से नहीं कराना है क्योंकि अभी ठंड है। और अब laddu Gopal जी का अंग पोषण कर देंगे, यानी पोंछ देंगे अच्छे से। तो एक अलग से टावल ले लेते हैं। मैंने ये कॉटन का एक हैंकी बनाया हुआ है, तो इस हैंकी से अच्छे से मैं laddu Gopal जी को पोंछ दूंगी। laddu Gopal जी को नहलाने का बर्तन भी हम अलग रखते हैं और टावल भी अलग ही रखते हैं। अब laddu Gopal जी को अच्छे से पोंछने के बाद फिर इनका श्रृंगार कर देंगे। तो देखिए श्रृंगार की जो भी चीज़ें होती है ना, सारी पहले ही मैं एक जगह पर रख लेती हूँ, ताकि नहलाने के बाद तुरंत मैं उनको पोशाक पहना दूँ और उनका श्रृंगार कर दूँ। तो ये आज मैंने सिंपल सी पोशाक पहनाई है और हल्की ठंड है, अभी बहुत ज़्यादा ठंड नहीं है, तो वुलन की मैंने नहीं पहनाई है, ये वेलवेट की पोशाक मैंने पहना दी है, क्योंकि वेलवेट की पोशाक भी ना बहुत गर्म होती है और काफ़ी मोटी है ये, तो इसलिए मैंने पहना दी है। उसके बाद इत्र सेवा प्रदान करेंगे। इत्र हम जरूर लगाते हैं laddu Gopal जी को, क्योंकि इत्र laddu Gopal जी को बहुत ज़्यादा प्रिय है। तो कई लोग पूछते हैं कौन सा इत्र लगाना चाहिए, तो आप कोई भी गुलाब का या चंदन का कोई भी इत्र आप लगा सकते हैं। उसके बाद laddu Gopal जी का श्रृंगार कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा श्रृंगार तो देखिए मैं नहीं करती हूँ, बस थोड़ा बहुत जैसे माला पहना दी, टॉप्स पहना दिए, कंगन के लिए मैंने पहले ही नजरिए पहना के रखे हुए laddu Gopal जी को, तो वो पहनाती हूँ और तिलक लगा देती हूँ। तो चंदन से तिलक लगा देंगे, फिर रोली से तिलक लगा देंगे। अगर ज़्यादा गर्मी होती है ना तो चंदन से श्रृंगार भी कर देते हैं, लेकिन अभी थोड़ी ठंड है तो सिर्फ तिलक लगाऊंगी।
उसके बाद फिर laddu Gopal जी को दर्पण दिखा देंगे। भाई तैयार होके आईना देखना तो सबको पसंद है, तो laddu Gopal जी को आईना दिखा दिया है। अब सज धज के laddu Gopal जी मंदिर में विराजमान हो जाएंगे। और आज बगीचे में बस एक ही फूल खिला था, तो वही मैंने laddu Gopal जी को समर्पित कर दिया है। देखिए जब भी laddu Gopal Ji ki seva करते हैं ना, तो laddu Gopal जी के भोग में तुलसी हमें जरूर चाहिए होती है। तो मैं क्या करती हूँ, जल भर के एक पात्र में उसमें तुलसी रख लेती हूँ। अब ये तुलसी सात आठ दिन तक हरी रहेगी, तो जब भी मुझे भोग समर्पित करना होगा यहाँ से तुलसी लेके मैं भोग समर्पित कर दूंगी। अगर आपके पास तुलसी नहीं है तो आप तुलसी माला भी ले सकते हैं। इस तरह से laddu Gopal जी का श्रृंगार करने के बाद फिर मैं धूप दीप जलाती हूँ और laddu Gopal जी को भोग समर्पित करती हूँ। तो जल समर्पित कर देती हूँ और सुबह सुबह फल फ्रूट माखन मिश्री किसी भी चीज़ का भोग मैं laddu Gopal जी को समर्पित कर देती हूँ। भोग में तुलसी हम जरूर डालते हैं। और ध्यान रहे कि laddu Gopal जी को शुद्ध सात्विक चीज़ों का ही भोग समर्पित किया जाता है, प्याज लहसुन वाला भोग बिल्कुल भी समर्पित नहीं किया जाता। तो इसलिए सुबह सुबह खाना इतना जल्दी नहीं बनता है, तो कोई भी फ्रूट होता है, माखन मिश्री होती है या चीनी, जो भी चीज़ अवेलेबल होती है उसका भोग मैं सुबह सुबह समर्पित कर देती हूँ। उसके बाद हम laddu Gopal जी की आरती उतार लेते हैं। तो बहुत ही प्रेम पूर्वक हम laddu Gopal जी की आरती उतारते हैं और मंदिर में ही laddu Gopal जी विराजमान है, तो सुबह की जो मेरी पूजा है वो संपूर्ण पूजा मैं इसी समय पर कर लेती हूँ। पूजा के बाद एक लोटा जल तुलसी जी में और एक लोटा जल सूर्य देवता को अर्घ दे देते हैं। इस तरह से सुबह की पूजा पूर्ण हो जाती है। उसके बाद जब खाना बनाते हैं तब हम laddu Gopal जी को भोग समर्पित कर देते हैं। शुद्ध सात्विक चीजों का भोग हम laddu Gopal जी को समर्पित करते हैं। और देखिए थोड़ी देर भोग हम laddu Gopal जी के सामने रखेंगे, उनको भोग ग्रहण करने के लिए निवेदन करेंगे। उसके बाद ये भोग हम अपने खाने में मिक्स कर देते हैं, तो पूरा खाना प्रसाद बन जाता है। खाने का भोग हमने लगा दिया है। उसके बाद मैं laddu Gopal जी के पास जल और मिश्री रख देती हूँ, ताकि दिन में जब भी उन्हें भूख लगे तो वो ग्रहण कर सके। अब शाम का समय हो गया है, तो शाम के समय संध्या आरती करती हूँ। छह बजे के आसपास हम लोग संध्या आरती करते हैं। तो संध्या आरती दीपक जला के हम भगवान की आरती करते हैं, जैसे रोजाना आरती करते हैं उसी तरह से हम लोग आरती करेंगे। उसके बाद भोग समर्पित कर देंगे। तो घर में जो भी खाना बना हुआ हो उसका भोग आप समर्पित कर सकते हैं, बस प्याज लहसुन नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो आप दृष्टि भोग समर्पित कर सकते हैं, यानी भगवान जी के सामने आप भोग रखें और उन्हें हाथ जोड़कर भोग ग्रहण करने के लिए निवेदन करें, या आप चाहें तो आप laddu Gopal जी को अपने हाथों से भी भोजन करा सकते हैं। तो ये आपकी मर्जी है, आप कैसे भी laddu Gopal जी को भोग समर्पित कर सकते हैं। और अगर आपके यहाँ पर प्याज लहसुन का खाना बनता है तो फिर आप laddu Gopal जी को फल फ्रूट मिठाई मेवे मिश्री माखन इन चीज़ों का भोग लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम बहुत ही प्रेमपूर्वक laddu Gopal जी को भोग समर्पित कर देते हैं। और उसके बाद फिर देखिए जब भोग समर्पित कर देते हैं तो उसके कुछ देर बाद यानी नौ बजे के आसपास मैं अपने laddu Gopal जी को सुलाती हूँ। तो भोग जो है वो साढ़े सात आठ बजे के आसपास ही लग जाता है। फिर नौ बजे के आसपास दिया भी शांत हो जाता है और यहाँ पर मैं laddu Gopal जी का बेड लगा देती हूँ। तो ये काफ़ी एरिया है, किसी भी जगह पर मैं बेड लगा देती हूँ, क्योंकि मंदिर का जो ये एरिया है ना ये इतना है कि यहीं पर laddu Gopal जी की संपूर्ण सेवा हो जाती है।
तो यहाँ पर laddu Gopal जी का मैंने बिस्तर लगा दिया है और अब मैं laddu Gopal जी की जो ज्वेलरी है वो सब उतार दूंगी, क्योंकि सोने में कंफर्टेबल नहीं रहेगा, चुभेगा, तो इसलिए विग उतार दी है और मुकुट और जो भी ज्वेलरी है वो सब मैं उतार देती हूँ। उसके बाद नाइट सूट पहनाऊंगी, तो अभी सर्दी है तो गर्म नाइट सूट ही मैं laddu Gopal जी को पहना दूंगी। और ये नाइट सूट ना मैंने अपने हाथों से laddu Gopal जी के लिए बनाया है, इसका वीडियो भी चैनल पर है, आप देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही कंफर्टेबल सा ये नाइट सूट है। तो अभी laddu Gopal जी की ड्रेस चेंज कर दी है, फटाफट से laddu Gopal जी के लिए मैं दूध गर्म कर देती हूँ, क्योंकि भाई छोटा बच्चा है, अगर रात को मतलब छोटे बच्चे के भाव से हम laddu Gopal जी की सेवा करते हैं तो दूध पिला के सुलाते हैं। तो यहाँ पर हम दूध ले आए हैं laddu Gopal जी के लिए, और ये तो आपको पता ही है कि तुलसी तो हम जरूर डालते हैं। उसके बाद हम laddu Gopal जी को दूध पिला देंगे और ये मिश्री और जो जल है वो मैं laddu Gopal जी के सिरहाने ही रख देती हूँ। अब हम laddu Gopal जी की बांसुरी रखेंगे और बहुत ही प्रेम से laddu Gopal जी को सुला देंगे। तो कभी-कभी मैं सुलाते टाइम laddu Gopal जी के पैरों की मालिश कर देती हूँ, लेकिन रोजाना नहीं हो पाता है। रोजाना भी मैं ऐसे ही laddu Gopal जी को सुला देती हूँ। कोई विशेष दिन होता है या मेरे पास बहुत टाइम होता है, भाव जब इस तरह के आते हैं कि laddu Gopal जी थक गए होंगे तो मैं मालिश कर देती हूँ। तो देखिए अभी हमने laddu Gopal जी को सुला दिया है और सोते हुए हमारे laddu Gopal जी बहुत सुंदर लगते हैं। तो बस यही है मेरा laddu Gopal जी का सेवा का रूटीन। बहुत आसान तरीके से मैं सेवा करती हूँ। देखिए मेरा मानना है कि हमें उस तरह की सेवा अपनानी चाहिए जो हम रूटीन में रोजाना कर सकते हैं। सेवा के नियम रोजाना रोजाना नहीं बदलने चाहिए, और इसलिए मैं बहुत आसान तरीके से सेवा करती हूँ। और laddu Gopal जी को जैसी भी सेवा आपसे करानी होगी ना, वो वैसे ही भाव आपके मन में उत्पन्न करेंगे और आप उसी तरह से सेवा करेंगे। तो laddu Gopal जी की सेवा करने में बहुत ज़्यादा डरना नहीं चाहिए, बस जैसे जैसे भाव आते जाएं उस हिसाब से हमें सेवा करनी चाहिए, क्योंकि भाई laddu Gopal जी तो भगवान है, उनके हिलाए बिना तो पत्ता भी नहीं हिल सकता, तो हम सेवा कैसे करेंगे। जो सेवा उन्हें लेनी होगी वो अपने आप ही ले लेंगे। ऐसे भाव रखकर हम laddu Gopal जी की सेवा करते हैं। तो मेरा ये सेवा का सरल सा रूटीन आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो, तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और हाँ, मेरे laddu Gopal जी का नाम लड्डू है, तो इसलिए मैं लड्डू लड्डू बोल देती हूँ। आप ये मत कहना कि laddu Gopal जी नहीं बोला, आप भी अपने laddu Gopal जी को उनके नाम से पुकार सकते हैं। राधे राधे।